नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहे। आप इसके Facebook page, Facebook group ANUNIVERSE STUDY को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HARYANA CURRENT AFFAIRS जून 2017 PART 3। शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, विश्व की सबसे कम उम्र की पर्वतारोही सूर्यस संगनी चौधरी हरियाणा के किस जिले से संबंधित है? ऑप्शन है गुरुग्राम, हिसार, करनाल, सोनीपत। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सोनीपत। सूर्य संगनी ने पर्वतारोहण की दुनिया में विश्व रिकॉर्ड बनाकर सोनीपत का नाम दुनिया भर में चमकाया है। तीसरी कक्षा की छात्रा 8 वर्षीय सूर्य संगनी कई किलोमीटर की अत्यंत कठिन ट्रैकिंग करते हुए उत्तराखंड के उत्तरकाशी जनपद स्थित गोविंद राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से काला नाग पर्वत के 17,000 फीट ऊंचे कैंप 2 तक पहुंची। इस दौरान उसने माइनस दस डिग्री तक के खून जमा देने वाले तापमान का सामना किया। 14 में से 5 दिन बर्फ पर ही टेंट लगाकर सोई और रस्सियों व अन्य तकनीकी उपकरणों का प्रयोग करते हुए बहुत ही दुर्गम और खतरनाक पहाड़ों, चट्टानों भरे रास्तों व बर्फीले फिसलन भरी ढलानों को पार किया। इस नन्ही जांबाज ने 6 जून सुबह 11:30 बजे इस कारनामे को अंजाम दिया और चोटी पर तिरंगा फहराकर और राष्ट्रगान गाकर अपनी इस उपलब्धि को अपनी मां और देश को समर्पित किया। अगला प्रश्न है, हरियाणा के वरिष्ठ नागरिकों को राज्य परिवहन की बसों में गंतव्य स्थान तक कितने प्रतिशत बस किराए में छूट दी गई है? ऑप्शन है 20%, 40%, 50%, 30%। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी 50%। हरियाणा राज्य के वरिष्ठ नागरिकों को राज्य परिवहन की बसों में गंतव्य स्थान तक 50% बस किराए में छूट दी जाएगी और यह छूट महिलाओं के मामले में 60 वर्ष से अधिक आयु होने पर व पुरुषों के मामले में 65 वर्ष से अधिक आयु होने पर मिलेगी और यह छूट राज्य परिवहन की बसों में अन्य राज्यों के उचित स्थान पर भी मिलेगी। अगला प्रश्न है, हरियाणा में Indo Dutch centre, agro business केंद्र तथा पुष्प मंडल के स्थापना करने के लिए किस देश से सहयोग लिया जाएगा? ऑप्शन है श्रीलंका, नीदरलैंड, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी नीदरलैंड। अगला प्रश्न है, आदेश मेडिकल कॉलेज के प्रथम सत्र का शुभारंभ मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किस जिले में किया? ऑप्शन है सोनीपत, अंबाला, कुरुक्षेत्र, हिसार। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी कुरुक्षेत्र। 24 जून 2017 को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने आदेश मेडिकल कॉलेज जो मोहाड़ी शाहबाद जिला कुरुक्षेत्र में है, इसके उद्घाटन समारोह में कहा कि प्रदेश के सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज खोले जाएंगे, क्योंकि वर्तमान में प्रदेश की जनसंख्या के अनुसार सत्ताईस हज़ार डॉक्टर की ज़रूरत है, जबकि इस समय विभाग के पास दस हज़ार डॉक्टर्स ही मौजूद हैं, ताकि नए मेडिकल कॉलेजों से डॉक्टर्स की कमी को पूरा किया जाए। और कर्नाटक ही एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा मेडिकल कॉलेज हैं। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में माता शीतला देवी के नाम पर मेडिकल कॉलेज कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है रोहतक, झज्जर, गुरुग्राम, पानीपत। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी गुरुग्राम। उनतीस जून 2017 को हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरित गुरुग्राम एक प्रयास कार्यक्रम में माता शीतला देवी के नाम पर मेडिकल कॉलेज बनाए जाने की घोषणा की और इसके निर्माण में तीन संस्थानों को जिम्मेदारी दी गई, जिनमें नगर निगम गुरुग्राम, गुरुग्राम महानगर विकास प्राधिकरण व श्री माता शीतला देवी पूजा स्थल बोर्ड शामिल हैं। अगला प्रश्न है, ग्लोबल स्किल पार्क वैश्विक कौशल पार्क राज्य में कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है मानेसर, पंचकुला, हिसार, सोनीपत। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए मानेसर। हरियाणा राज्य में युवाओं को दक्ष एवं कौशल बनाने के मद्देनज़र प्रदेश में ग्लोबल स्किल पार्क बनाया जाएगा और गुरुग्राम जिले के मानेसर में यह स्थापित किया जाएगा और यह पार्क सिंगापुर के मॉडल के अनुसार तैयार किया जाएगा। अगला प्रश्न है, F B B Colors Femina Miss India 2017 विजेता मानुषी छिल्लर हरियाणा के किस जिले से संबंधित हैं? ऑप्शन है गुरुग्राम, हिसार, झज्जर, करनाल। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी झज्जर। मानुषी छिल्लर ताज जीतने के बाद उन्होंने कहा कि हरियाणा की आन बान शान तो एक औरत ही है। झज्जर जिले के बहादुरगढ़ से सटे गांव बामडोली गांव की बेटी ने चौवनवें फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2017 का खिताब जीतकर हरियाणा का नाम रोशन किया। मानुषी छिल्लर का परिवार मूल रूप से बहादुरगढ़ के बामडोली गांव का रहने वाला है।
और मानुषी छिल्लर का जन्म 14 मई उन्नीस सौ सतानवे को हुआ था। मानुषी के पिता मित्र बंसू पेशे से डॉक्टर हैं, जो फिलहाल दिल्ली के इन मास इंस्टीट्यूट में असिस्टेंट डायरेक्टर हैं और मां नीलम इबमास कॉलेज में बायोकेमिस्ट्री की प्रोफेसर हैं। और तकरीबन 15 से 20 वर्ष पहले मानुषी के परिवार ने अपने नौकरी पेशे के चक्कर में गांव छोड़ दिया था और गांव की बेटी की इस उपलब्धि से बाम डोली गांव के लोग काफ़ी खुश हैं। मानुषी का ननिहाल गांव सोनीपत जिले के गांव जागसी में है। मानुषी ने दिल्ली के सेंट थॉमस स्कूल से पढ़ाई की है और वह मिस इंडिया हरियाणा 2017 भी रह चुकी है। और मानुषी इन दिनों एमबीबीएस कर रही है। सोनीपत सोनीपत खानपुर स्थित Bhagat Phool Singh memorial medical college से सेकेंड ईयर एमबीबीएस की स्टूडेंट है। मिस इंडिया के अलावा मानुषी छिल्लर को मिस फोटोजेनिक का अवार्ड भी मिला है। अगला प्रश्न है, मानुषी छिल्लर मिस वर्ल्ड 2017 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी और यह प्रतियोगिता किस देश में आयोजित होगी? ऑप्शन है मलेशिया, कनाडा, फ्रांस, चीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी चीन। 25 जून 2017 को चौवनवें फेमिना मिस इंडिया बनने के बाद सिर पर जिम्मेदारियों का ताज मानुषी छिल्लर के सज गया है, क्योंकि अब उनका फोकस मिस वर्ल्ड चैंपियनशिप की तैयारियों पर है और दिसंबर में चीन में होने वाली इस चैंपियनशिप में इंडिया के लिए ताज जीतने को मुंबई में छः महीने की ट्रेनिंग भी उन्होंने शुरू कर दी है और इसी वजह से अपना एमबीबीएस का यह साल भी वो ड्रॉप कर रही हैं। अगला प्रश्न है, हिमालय की 6000 मीटर से अधिक ऊंची चोटी खोजकर उनको मां बेटी का नाम देने वाली पर्वतारोही सुनीता चौकन किस जिले से संबंधित हैं? ऑप्शन है भिवानी, रेवाड़ी, फरीदाबाद, सोनीपत। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी रेवाड़ी। रेवाड़ी जिले के बावल कस्बे के गुज्जर माजरी गांव की बेटी सुनीता चौकन ने एक बार फिर साहसिक कार्य किया, जिस पर प्रत्येक भारतवासी को गर्व होना चाहिए। सुनीता चौकन ने वर्ष 2011 में माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था और अब उसने हिमालय की ऐसी दो चोटियों को खोजा जिन्हें उसने माँ और बेटी का नाम दिया। गंगोत्री हिमालय की बावन चोटियों पर अनेक पर्वतारोही आरोहण कर चुके हैं, मगर अभी भी वहाँ 6000 मीटर से अधिक ऊंची कुछ चोटियां हैं जहां पर किसी पर्वतारोही के कदम नहीं पड़े हैं। सुनीता ने अपने साथियों के साथ गंगोत्री ग्लेशियर के रक्तवन क्षेत्र में दो चोटियों का आरोहण किया। इनमें 6009 मीटर ऊंची चोटी को उसने माँ और 6020 मीटर ऊंची चोटी को बेटी का नाम दिया। 15 दिन की दुर्गम यात्रा तय कर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यहाँ अभियान का झंडा उन्होंने गाड़ दिया। अगला प्रश्न है, स्मार्ट सिटी के लिए जारी 30 शहरों की सूची में हरियाणा का कौन सा शहर शामिल है? अगर मैं बात करूं 23 जून 2017 को भारत सरकार ने 30 शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने की घोषणा की, जिससे इस योजना के तहत अब तक चुने गए शहरों की संख्या बढ़कर 90 हो गई है। और भारत सरकार ने वर्ष 2015 में स्मार्ट सिटी मिशन की शुरुआत की थी और जिसके तहत 100 शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित किया जाना था। 23 जून 2017 को चुने गए 30 शहरों में केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम सबसे अव्वल पहले नंबर पर है, छत्तीसगढ़ का रायपुर दूसरे नंबर पर है और गुजरात का राजकोट तीसरे नंबर पर है। और हरियाणा राज्य का एकमात्र शहर करनाल इन 30 शहरों की सूची में शामिल होने में सफल रहा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है करनाल। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी ही हाजिर होते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।